anmol vichar नंबर एक, पति जब पत्नी का सबसे अच्छा दोस्त बन जाता है ना, तो पत्नी सबसे बड़ी पूंजी की मालिक बन जाती है। नंबर दो, उम्मीद रखो तो बस ईश्वर से रखो, वह कभी ना उम्मीद नहीं होने देगा। दुनिया बुरी है यह कहने से पहले, किसी को दोष देने से पहले यह याद रखना कि आज हर कोई अपने लिए सहारा ढूंढ रहा है, तो ऐसे में कोई आपका सहारा कैसे बनेगा। नंबर तीन, आज धूप से सुकून है, कल इसी धूप से जलन होगी। नंबर चार, कोई तुम्हारे लिए दरवाज़ा बंद करे तो उसे एहसास दिला दो कि कुंडी दोनों तरफ से होती है। नंबर पाँच, बरसती हुई बारिश और रोती हुई आंखों का एहसास सिर्फ उन्हीं को होता है जिनके घर कच्चे और दिल नाजुक होते हैं। नंबर छः, लोग कहते हैं कलयुग आ गया, मगर उसे लाया कौन? स्त्री अपनी शर्म भूल गई, पुरुष अपने संस्कार भूल गया, गुरु अपना धर्म भूल गया, नेता अपना कर्म भूल गया, और तो और इंसान अपनी इंसानियत तक भूल गया। नंबर सात, बड़ा बनना है तो हमेशा मर्यादा में रहो, क्योंकि किसी भी बड़ी कंपनी के पीछे सदा ही लिमिटेड लगा होता है। नंबर आठ, कुत्ता पाल लो, बिल्ली पाल लो, लेकिन हर रोज किसी से बात करने की आदत मत पालो। नंबर नौ, जिक्र से नहीं फिक्र से पता चलता है कि कौन अपना है और कौन पराया। नंबर दस, जीवन में कुछ अध्याय ऐसे होते हैं जिन्हें आज नहीं तो कल बंद होना ही होता है, इसलिए जो जाना चाहता है उसे जाने दीजिए। जबरदस्ती पकड़कर उसे अपने जीवन में रखने का क्या लाभ। नंबर ग्यारह, यह सोचकर अच्छा लगता है कि हम वह खुशनसीब से इंसान हैं जिसे मतलब होने पर ही लोग याद करते हैं। नंबर बारह, अगर आप ऊंचाई पर पहुंचना चाहते हैं तो आपको हर उस बात से, हर उस चीज़ के बोझ से मुक्त होना होगा जो आपको नीचे की तरफ खींचती है। नंबर तेरह, तुम्हारे गुस्से पर भी आज मुझे बहुत प्यार आया, आखिर कोई तो है जो मुझे इतने हक से धमकाया। नंबर चौदह, समय और शब्द दोनों का उपयोग लापरवाही से मत करो, यह दोनों ना तो दोबारा आएंगे ना ही दोबारा मौका देंगे। जब समय तुम्हारा इंतजार नहीं करता है तो तुम समय का इंतजार क्यों करते हो। नंबर पंद्रह, आज तक समझ न पाया उसकी हसरत क्या थी, जब दूर ही जाना था तो पास आने की जरूरत क्या थी। नंबर सोलह, याद रखो जो समय चल रहा है वही सर्वोत्तम है। कुछ रास्तों पर आपको अकेले ही चलना होता है, वहाँ ना परिवार होता है, ना दोस्त होते हैं, ना संबंधी होते हैं। वहाँ होते हैं तो बस आप और आपकी हिम्मत। नंबर सत्रह, याद रखना कि जिंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। नंबर अठारह, कोई पूछा नहीं करता पिंजरे में बंद पंछियों को, याद तो बस वही आते हैं जो उड़ जाते हैं। नंबर उन्नीस, सही करने की हिम्मत उसी में होती है जो गलती से नहीं डरते। किसी को कष्ट में देखकर अगर तुम्हें भी कष्ट होता है तो समझ लेना कि तुम्हारी आत्मा में परमात्मा विराजमान है। नंबर बीस, चाहत होनी चाहिए किसी को याद करने की, लम्हे तो फिर अपने आप मिल ही जाते हैं। नंबर इक्कीस, आप केवल सोचते रह जाओगे और सब खत्म होता चला जाएगा। समय कीमती है, अभी से शुरुआत कीजिए। नंबर बाईस, दुख देखना है तो पीछे देखें, सुख देखना है तो आगे देखिए, और यदि इन दोनों से परे सच्ची खुशी चाहिए तो वर्तमान में ज्ञान की आंख से देखिए। नंबर तेईस, सिर्फ अपनी मंजिल के लिए मेहनत करो। ये लोग जो तुम्हें खोएंगे यकीन मानो बहुत रोएंगे। नंबर चौबीस, छोड़ जमाने की फिक्र यार, चल किसी नुक्कड़ पर चाय पीते हैं। नंबर पच्चीस, बुरे लोगों को छोड़कर अच्छे लोगों की तलाश करने से बेहतर है कि हम बुरे लोगों की बुरी बातों को छोड़कर उनमें अच्छी बातों को तलाश करें। नंबर सत्ताईस, भरोसा टूटने की आवाज़ भले ही नहीं होती, लेकिन गूंज जिंदगी भर सुनाई देती है। जब किसी इंसान पर से विश्वास टूट जाता है तो माफ़ी का कोई मतलब नहीं रह जाता। नंबर सत्ताईस, मर्द उस औरत को कभी नहीं छोड़ पाता जो औरत उसके साथ हंसी मजाक भी करे और प्यार भी बेशुमार करे। नंबर अट्ठाईस, सफल होने पर दुनिया हमारे अंदर अनेक खूबियां ढूंढ लेती है और असफल होने पर हजार कमियां। नंबर उनतीस, जिंदगी में एक बात याद रखना, कभी मत भागना उन लोगों के पीछे जिन्हें तुम्हारी कोई परवाह ही नहीं। नंबर तीस, सहारा, प्यार और यार कितने भी सच्चे हों, वह एक ना एक दिन अपनी औकात दिखा ही देते हैं। नंबर बत्तीस, उम्र से बड़ी औरत या मर्द से मोहब्बत हो जाए तो समझ लेना कि दिल और मोहब्बत किसी भी उम्र के मोहताज नहीं होते। नंबर बत्तीस, उन लोगों पर ध्यान दें जो आपके जीवन में बने रहना चाहते हैं। नंबर तैंतीस, दूसरों की खुशी के लिए हमने अपनी खुशी नहीं देखी, फिर भी लोग हमें ही गलत कहते हैं। नंबर चौंतीस, प्यार करना गलत नहीं, लेकिन कैरियर छोड़कर प्यार करना मूर्खता है। नंबर पैंतीस, ऐसे जियो जैसे कल मरने वाले हो, ऐसे सीखो जैसे हमेशा जीने वाले हो। नंबर सैंतीस, व्यक्ति को अधिक ईमानदार नहीं होना चाहिए। जैसे सीधे पेड़ पहले काटे जाते हैं, उसी तरह ईमानदार लोगों पर पहले शिकंजा कसा जाता है। नंबर सैंतीस, यदि पैर में मणि और सिर पर दर्पण रखा जाए तो भी मणि अपना मूल्य नहीं खोती है। नंबर अड़तीस, स्त्री के विरुद्ध खड़ा पुरुष जब भी सभी दांव पेंच हारने लगता है, तब वही स्त्री के चरित्र पर उंगली उठाता है। नंबर उनतालीस, एक अच्छा पति अपनी पत्नी के आंसू पोंछता है, लेकिन एक श्रेष्ठ पति उसके रोने की वजह ही खत्म कर देता है। नंबर चालीस, गले का मंगलसूत्र और मांग का सिंदूर केवल शादीशुदा होने का प्रमाण है, शादी के बाद खुशी का नहीं। नंबर इकतालीस, नारी तब तक प्यारी लगे जब तक वह बेचारी लगे। खोले जबान जब अपने हक में तेज धार वाली आरी लगे। यही kadwasach है। कुछ लोग वीडियो को इग्नोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बेहतरीन जानकारियां छोड़ देते हैं। आपसे मेरी प्रार्थना है, मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।